Hello everyone, welcome to our channel MP board English medium. So guys, इस वाले वीडियो में हम लोग आगे बढ़ाने जा रहे हैं हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज़ को। सो गाइस, इस वाले वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं chemistry के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की। तो chemistry के आप लोगों को जो चैप्टर है आपकी स्क्रीन पर डिस्प्ले हो रहे हैं, इतने सारे हमारे पास चैप्टर है, जिससे कि आप लोगों का चैप्टर नंबर वन है, जो कि मैंने ब्लूप्रिंट आने के पहले इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिए थे। तो चाहो तो उसको प्रैक्टिस कर सकते हो, वरना ना भी करो तो कोई दिक्कत नहीं, because chapter number one से ओनली ऑब्जेक्टिव पूछे जाने वाले। इस वाले वीडियो में हम कवर करने जा रहे हैं आप लोगों का चैप्टर नंबर टू, जिसको कि हम बोलते हैं सॉल्यूशंस। तो सॉल्यूशंस एक बहुत अच्छा चैप्टर है chemistry का। तो इस चैप्टर के बारे में देखो गाइस, मैं आप लोगों को ओवरव्यू दे दूँ तो इसमें ब्लूप्रिंट के अकॉर्डिंग दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे इस चैप्टर से। आप लोगों को जितने भी क्वेश्चन बताऊंगा वो अकॉर्डिंग टू आपके रिड्यूस सिलेबस और ब्लूप्रिंट के अकॉर्डिंग रहेंगी। तो रिसेंट में नई जो ब्लूप्रिंट आई है उसके अकॉर्डिंग से दो क्वेश्चन आएंगे, वो है एक नंबर का, सॉरी दो नंबर का एक क्वेश्चन और तीन नंबर का एक क्वेश्चन। तो इसी के अकॉर्डिंग मैं आपको क्वेश्चन बताऊंगा। तो गाइस देखो, इसमें आगे बढ़ने से पहले आप लोगों को एक चीज़ बता देता हूँ, ये जो चैप्टर है सॉल्यूशंस, ये फिजिकल chemistry का चैप्टर है और यहाँ से न्यूमेरिकल पूछे जाते हैं। जो दो आप लोगों को क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जो दो नंबर का और तीन नंबर का एक एक क्वेश्चन है, उसमें से I guarantee guys कि एक ना एक न्यूमेरिकल ज़रूर रहेगा, because इस चैप्टर से न्यूमेरिकल पूछे जाते हैं। स्ट्रेट फॉरवर्ड एनसीईआरटी से न्यूमेरिकल उठा के वैसे के वैसे दिए जाते हैं। 2019 से जब से एनसीईआरटी पैटर्न लगा है, 2019, 20, 21 का मैंने उतने अच्छे से ध्यान से नहीं देखा, 2019 और 2020 में स्ट्रेट फॉरवर्ड एनसीईआरटी के जो बुक है उसका क्वेश्चन आया था। बुक में जो इंटेक्स्ट क्वेश्चन रहते हैं या फिर एक्सरसाइजेस में जो क्वेश्चन रहते हैं, बीच बीच में जो क्वेश्चन दिए रहते हैं, वो क्वेश्चन स्ट्रेट फॉरवर्ड पूछ लिए गए थे, वैल्यू भी चेंज नहीं गई थी। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि न्यूमेरिकल्स आप एनसीईआरटी की बुक से प्रैक्टिस जरूर कर लीजिएगा। और ये मत बोलना कि भैया इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल दे दो, because important numerical जैसी कोई चीज़ एग्जिस्ट नहीं करती गाइस, ठीक है। तो हम लोग बात करेंगे हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में सबसे पहले दो मार्क्स के क्वेश्चन की हम बात कर ले तो दो मार्क्स के क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से है। सबसे पहला क्वेश्चन आता है define the following. Define the following में पहला है पार्ट पर मिलियन और दूसरा ऑस्मोटिक प्रेशर, ठीक है। ऑस्मोटिक के आगे मैंने द लगा दिया गया, उसको थोड़ा आप कट कर लीजिएगा। तो पहला क्वेश्चन आता है define the following part per million and osmotic pressure. तो इन दोनों चीज़ को आपको डिफाइन करना है, थोड़ा थोड़ा चार चार पाँच पाँच भी लाइन आपने लिख दी है दोनों में, सफिशिएंट रहेगा। दूसरा क्वेश्चन आता है define the following molality, sorry molality and molarity, molarity and molality, alright. तो ये दोनों टर्म को आपको डिफाइन करना है, इसका फॉर्मूला भी आता है, अगर वो याद हो गया तो बहुत अच्छा रहेगा, एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी रहेंगे आप लोगों का नंबर स्कोर करने की। तीसरा क्वेश्चन आता है define the following isotonic solution and semi permeable membrane. तो बायो वालों के लिए बहुत ईजी सा क्वेश्चन होना चाहिए ये अकॉर्डिंग, मेरे अकॉर्डिंग, ठीक है। तो उसके अलावा दूसरे दो नंबर के क्वेश्चन में और दो क्वेश्चन बचे हैं, वो है state Henry's law and its application. तो क्या होता है हेनरी का लॉ, वो आप लोगों को याद होना चाहिए और उसके कुछ एप्लीकेशन भी आप लोगों को रटे हुए होना चाहिए। पांचवा क्वेश्चन आता है define the following van't Hoff factor and molar freezing depression constant. तो ये थे आप लोगों के दो नंबर के क्वेश्चन, अच्छी तरीके से आप नोट डाउन कर लीजिए। इसके एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं है जिसका कि सॉल्यूशन आपको एनसीईआरटी बुक में ना मिले, तो एनसीईआरटी बुक में आप लोगों को सारे क्वेश्चन के सॉल्यूशन मिल जाएंगे। दो नंबर के अलावा हम तीन नंबर के क्वेश्चन में जाने से पहले एक स्टडी एप्लीकेशन के बारे में जान लेते हैं, जिससे कि आप लोगों के इन क्वेश्चन के सॉल्यूशन ढूंढने में और समझने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी।
अगर आप बोर्ड एग्जाम या जेई नीट जैसे कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो और आप लोगों को किसी तरह का डाउट आता है तो मैं आप लोगों के लिए इस वीडियो में एक अमेजिंग एप्लीकेशन लेकर के आया हूँ जिसका नाम है Filo एप्लीकेशन। यहाँ की सबसे स्पेशल बात है कि यहाँ पे 24/7 एक्सपर्ट टीचर अवेलेबल रहते हैं। आपको कुछ नहीं, तीन ईजी स्टेप को फॉलो करना है। सबसे पहले प्ले स्टोर से जाकर के इस ऐप को डाउनलोड कर लेना है या नीचे दी गई लीड लिंक से आपको इसको डाउनलोड कर सकते हैं। दूसरी स्टेप में आपको सिंपली अपना नंबर डाल के रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करना है। तीसरे स्टेप में आपको क्वेश्चन की फ़ोटो खींचना है, यहाँ पर टाइप करना है। जैसे ही आप अपना क्वेश्चन पूछेंगे विद इन सिक्सटी सेकेंड यहाँ पे एक्सपर्ट टीचर आकर के आपके क्वेश्चन का आंसर देंगे, वो भी वीडियो कॉल पे, जिससे कि आपकी पूरी कंसेप्ट क्लियरिटी हो जाएगी और जितने भी आपके सारे डाउट्स है वो सारे जो टीचर है एक्सपर्ट टीचर वो क्लियर कर देंगे और आपका सारा डाउट पूरी तरह से क्लियर हो जाएगा। तो गाइस देरी किस बात की है, देखिए कितना बढ़िया एप्लीकेशन मैंने आपको सजेस्ट किया है। अगर आपको इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है तो नीचे दी गई लिंक से आप डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर आपको इस ऐप पे किसी तरह का कोई डिस्काउंट चाहिए, आपको इसके पेड कोर्स खरीदना है, तो यहाँ पे मैं अपना रेफरल कोड दे रहा हूँ। अगर आप इसको यूज़ करते हैं तो आपको टेन परसेंट तक का डिस्काउंट भी मिलेगा। तो फटाफट से Filo ऐप को जा करके डाउनलोड कर लीजिए।
तो गाइस हम लोग अब बात कर लेते हैं तीन नंबर के क्वेश्चंस की। तो तीन नंबर के क्वेश्चंस में सबसे पहला क्वेश्चन आता है, what is Raoult's law, derive Raoult's law for solution which contain non volatile solute. ठीक है, तो ये था आप लोगों का question number one. Question number two आता है define, sorry difference between ideal and non ideal solution. तो क्या होता है आइडियल सॉल्यूशन और क्या होता है नॉन आइडियल सॉल्यूशन। अगर ये क्वेश्चन आया तो बाकायदा आपको डब्बा बना के, बॉक्स बना के उसको डिवाइड करके दो दो पार्ट में अच्छे तरीके से डिफरेंस बिटवीन लिख करके आना, अच्छा इंप्रेशन बनता है इससे। ठीक है, तीसरा क्वेश्चन आता है difference between positive deviation and negative deviation. तो क्या होता है पॉजिटिव डेविएशन और क्या होता है नेगेटिव डेविएशन। बहुत ईजी सा क्वेश्चन है, आपको बहुत ईजीली एनसीईआरटी की बुक में इसका आंसर मिल जाएगा। चौथा क्वेश्चन आता है डिफाइन द फॉलोइंग. तीन टर्म यहाँ पे दिए, इनको आपको डिफाइन करना है, दो दो लाइन भी लिखे तो सफिशिएंट रहेगा। Normality, formality and mole fraction. तो ये तीनों टर्म को आपको डिफाइन करते आना चाहिए। अगर फॉर्मूले याद हो गए तो बहुत अच्छी बात है, इसमें आप लोगों को मैं भी आपका जो एग्जामिनर है वो और अच्छे नंबर दे दो फॉर्मूला अगर आपने लिख दिया तो। पांचवा क्वेश्चन आता है what is azeotropic mixture, question mark, they are of how many types. तो एजोट्रॉपिक मिक्सचर क्या होता है और कितने टाइप के होते हैं ये आप लोगों को बताना है। तो ये थे गाइस आप लोगों के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगर आप लोगों को पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे अभी तक फॉलो नहीं करते तो प्लीज़ फॉलो कर दीजिएगा। अगर आपको कुछ पूछना है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे या मेरे हेल्पलाइन नंबर पे पूछ सकते हैं। और वीडियो पसंद आए तो लाइक करके शेयर करें। Thank you for watching the video. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।